जब भी बॉलीवुड में फिटनेस की बात होती है तो नेम्स आते हैं सलमान खान, जॉन अब्राहम, ऋतिक रोशन। सर मुझे एक चीज़ आपसे, मतलब आप क्या हम यंगस्टर्स को सबको ऐसा क्या टिप दे सकते हैं कि आपकी एज में भी हम उस स्टेज पे बैठ के ऐसे लगे?
यार ये ये सवाल ज़रा दोबारा बोलेंगे क्या? ये अच्छा लग रहा मुझे।
जब भी मसल बिल्डिंग की बात आती है, फिटनेस की बात आती है, एज की बात आती है, तो हम हमेशा वेस्ट की तरफ देखते हैं, Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone, right. लेकिन आज मैं आप लोगों को एक ऐसे इंसान से मिलाने वाला हूं जो इंडिया में, हमारे इंडिया में एट the age of 71 कुछ ऐसे दिखते हैं। इनका नाम है मिस्टर sharat saxena. आप लोगों ने बहुत सारी मूवीज में इनको देखा होगा और सच बताऊं मैंने भी बहुत बार इन्हें देखा है, लेकिन ये जान के मैं बहुत ज्यादा सरप्राइज हुआ कि ये 71 इयर्स ओल्ड हैं और ये ऐसे दिखते हैं। अमेजिंग, मतलब I am seriously very impressed जिस तरीके से इन्होंने अपने आप को कंडक्ट किया है, जिस तरीके से इन्होंने अपने आप की ट्रेनिंग करी है, अपने आप को फिट रखा है, यंग रखा है, बहुत काबिल तारीफ है। ये पूरे सिनेरियो में, ये पूरे you know story से हम क्या लर्न कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। मैं वो सारे रीजंस आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा जिसकी वजह से सक्सेना जी ने अपने आप को इस एज में भी इतना फिट रखा है, और साथ ही साथ जो चीजें हम लर्न कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। So guys, without wasting any time video को शुरू करते हैं। Welcome back, this is Jeet Selal, health and fitness coach and the founder of Himalayan Stallion. Let's start the video. So दोस्तों, सबसे पहले हमें एक चीज समझनी पड़ेगी यहाँ पे, एक टर्म, एक शब्द जिसका नाम है बॉडी कॉम्पोजिशन। अब भाई मैं आपको कोई साइंस के फंडे नहीं देने वाला हूं, बहुत ही सिंपल तरीके से समझाऊंगा कि बॉडी कॉम्पोजिशन क्या होता है। हमारी बॉडी में दो चीजें होती हैं, एक होता है फैट, चर्बी, और एक होती है फैट फ्री मास। अब फैट जो है उसके अंदर दो चीजें आती हैं, subcutaneous fat and visceral fat. Subcutaneous fat होती है आपके जो स्किन के अंदर जो फैट लगी होती है, जो चर्बी लगी होती है मसल के ऊपर और स्किन के अंदर, उसे कहते हैं सबक्यूटेनियस फैट पूरी बॉडी में। और विसरल फैट होती है आपके ऑर्गन्स के अराउंड, यानी कि आपके इंटरनल ऑर्गन्स हैं, चाहे लिवर हो, पेनक्रियाज हो, लंग्स हो, इसके आसपास थोड़ी बहुत फैट जो लगी होती है ये होती है विसरल फैट। ये दोनों ही फैट आपकी बॉडी के लिए जरूरी है, ठीक है। इसके बाद आती है फैट फ्री मास। अब ये फैट फ्री मास में आते हैं आपके मसल्स, ये स्केलेटल मसल्स, हर जगह जितने भी मसल हैं, उसके साथ साथ आपके बोन्स, हड्डियां, स्केलेटल, उसके साथ साथ आपका जो ऑर्गन्स है अंदर, राइट, पेनक्रियाज, लंग्स, हार्ट, ये सारे के सारे, और वाटर। तो ये हो गया फैट फ्री मास और हो गया फैट। अब इन दोनों का जो कॉम्पोजिशन है, दोनों का जो रेशियो है आपकी बॉडी में, उसे हम बॉडी कॉम्पोजिशन कहते हैं। अब हेल्दी बॉडी कॉम्पोजिशन क्या होता है ये समझिए। हेल्दी बॉडी कॉम्पोजिशन मतलब होता है कि आपकी बॉडी में फैट मास कम, फैट, चर्बी कम और फैट फ्री मास ज्यादा, मसल ज्यादा, बोन्स आपके ज्यादा और आपके ऑर्गन्स और वाटर का वेट ज्यादा। अब बोन्स, ऑर्गन और वाटर वेट तो ज्यादा चेंज नहीं होते एक एज के बाद, लेकिन मसल आपका आप कम ज्यादा कर सकते हो और ये एक, एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है कि आप हेल्दी हो या अनहेल्दी हो। अगर आपका मसल कम है, फैट ज्यादा है, राइट, रिलेटिवली, तो आप अनहेल्दी होगे। ओबीज कैटेगरी में अगर कोई होता है, फैट ज्यादा, तो वो अनहेल्दी होता है, उसको कई सारी बीमारियां होती हैं। लेकिन अगर उसका फैट कंट्रोल्ड, अ, अमाउंट में है, बॉडी में कम परसेंटेज में है, कंट्रोल्ड परसेंटेज में है, मसल ज्यादा है, तो वो हेल्दी कंसिडर किया जाता है और यही आप लोगों को भी बनना होता है। अब जब हम बॉडी कंपोजिशन को समझ गए हैं तो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर समझिए, सबसे बड़ा जो बॉडी कंपोजिशन को अफेक्ट करता है सबसे ज्यादा, वो है आपकी एज। जब हम बूढ़े होते हैं, जब हम ग्रो होते हैं, बुढ़ापे की तरफ बढ़ते हैं, तो हमारा ये जो बॉडी कॉम्पोजिशन है ना, बड़ा चेंज होने लगता है और अनहेल्दी जो बॉडी कॉम्पोजिशन की तरफ बढ़ता है। यानी कि आपका मसल मास होने लगता है कम, मसल लूज होने लगता है और फैट बढ़ने लगता है, बोन्स कमजोर होने लगती हैं, ऑर्गन्स भी धीरे धीरे डिटोरेट होने लगते हैं। तो आप अनहेल्दी बॉडी कॉम्पोजिशन की तरफ बढ़ते हो एज की वजह से। अब ये जो है ये फैक्ट है, मतलब ह्यूमन बींग्स, हम जितने भी इस दुनिया में जो भी पैदा होती है, जो चीज, अ, you know आती है, वो धीरे धीरे ऐसे ही मिट जाती है। ये जो शरीर है मिट रहा है, राइट, खत्म हो रहा है। सो एजिंग आपकी मसल को कम कर रही है, बोन्स को कम कर रही है, ऑर्गन्स, हर चीज आपकी कम हो रही है। अब जब हम sharat saxena जी के केस की बात करते हैं तो इन्होंने इतनी अमेजिंग चीज करी है अपनी लाइफ में, वो है रेजिस्टेंस ट्रेनिंग। अब रेजिस्टेंस ट्रेनिंग यानी कि वेट ट्रेनिंग, वजन से जब आप ट्रेनिंग करते हो, जिम के अंदर डंबल उठाते हो, एक्सरसाइज करते हो, तब आपकी बॉडी में एक अनोखी चीज होती है, वो है आपकी मसल को स्टिमुलस मिलता है। मसल आपका मजबूर हो जाता है काम करने के लिए। अब जब मसल को आप काम करवाते हो, राइट, गधे की तरह, तो मसल अपने आप को और ग्रो करता है, वो और स्ट्रांग और स्ट्रांग बनता है, और बड़ा बनता है, मस्कुलर बनता है, अपनी स्ट्रेंथ बढ़ाता है। सो ये मसल में खू-, अ, खास बात होती है। सो स्टिमुलस मिलेगा, मसल फटीग होगा, मसल और ग्रो करेगा जब आप उसको डाइट, खुराक दोगे, रेस्ट दोगे, रिकवरी दोगे। सक्सेना जी ने यही किया। उन्होंने अपनी जिंदगी में लगभग, अगर मैं गलत नहीं हूं तो 40-50 साल से वो ट्रेनिंग कर रहे हैं अपने यूथ से। उन्होंने जब वो यंग थे उन्होंने मसल बिल्ड किया, अपनी बॉडी में खूब सारा मसल पैक ऑन किया जितना वो कर सकते थे। और जैसे जैसे वो एज उनकी बढ़ती गई, उन्होंने उस मसल मास को मेंटेन करने की कोशिश करी by training, weight training, resistance training. और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है आपके बॉडी कंपोजिशन को हेल्दी बनाए रखने में।
तू मेरा जिगरा देखना चाहता है ना? आ साले आ!
अब ये कैसे होता है ये समझिए। जब आपकी बॉडी में ज्यादा मसल होता है, यानी कि एक इनफ अमाउंट ऑफ मसल होता है, तो वो क्या करता है, आपके मेटाबॉलिज्म को फास्ट करता है। मेटाबॉलिज्म क्या है? मेटाबॉलिज्म का मतलब है कि आपकी बॉडी में एनर्जी बनाने की जो कैपेसिटी है बॉडी की, यानी कि कैलोरीज, जो फूड से खाना जो आ रहा है आपका, उसके अंदर जो कैलोरी मिल रही है उसको बर्न करके, उसको जला के एनर्जी के रूप में इस्तेमाल करने की जो कैपेबिलिटी है, कैपेसिटी है, वो फास्ट होती है, ज्यादा होती है, ज्यादा मसल। अब ऐसा क्यों होता है? मसल अपने आप में मेटाबॉलिकली एक्टिव चीज होती है, मतलब वो खुद को मेंटेन करने के लिए, खुद को रिपेयर करने के लिए, खुद को बचा के रखने के लिए अपने आप कैलोरीज बर्न करता है। खुद को संभाले रखने के लिए भी उसको एनर्जी की जरूरत है, और एनर्जी कहां से आ रही है? खाने से, फूड से। अब जब आपकी बॉडी में मसल साइज है तो वो ज्यादा कैलोरीज बर्न करेगी, ज्यादा कैलोरीज बर्न करेगी तो आपकी बॉडी में ओवरऑल जो फैट है, सबक्यूटेनियस फैट, वो कम लगेगी। उसके साथ साथ एक बहुत ही जबरदस्त चीज होती है, वो है आप ज्यादा खाना खा पाओगे। जब आप ज्यादा खाना खाओगे, खुराक जब आपकी ज्यादा होगी, ज्यादा carbohydrates, protein, fats, micronutrients body में ज्यादा जाएंगे तो आपके जो अंदर सिस्टम है उसको भी ज्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। ज्यादा न्यूट्रिएंट्स मतलब आपकी बॉडी अच्छा फंक्शन करेगी, आपके ऑर्गन्स हेल्दी रहेंगे, आप लंबे टाइम तक एक सही हेल्थ को मेंटेन कर पाओगे, राइट। सो कम खाने वाले लोगों से ज्यादा है अच्छा कि आप ज्यादा खाने वाले इंसान बनो और उसको यूटिलाइज सही तरीके से कर पाओ by having more muscle mass. अब एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां पे आता है, वो है डायरेक्टली एजिंग से रिलेटेड। वो ये है कि जब आप वेट ट्रेनिंग करते हो, एक सेट ऑफ एक्सरसाइज अपनी जिंदगी में करते हो, रेगुलर ट्रेनिंग करते हो, तो एक कमाल की चीज होती है आपके डीएनए में, यानी कि जो डीएनए मॉलिक्यूल क्रोमोसोम्स होते हैं उसमें कमाल की चीज होती है, कैप्स होते हैं, टेलोमेरस कहते हैं उसको। अब वो टेलोमेरस के कैप्स होते हैं वो एज के साथ साथ अपने आप को छोटा करते रहते हैं। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ेगी वो अपने आप की जो, अ, you know length है उसको कम करेंगे। लेकिन जब आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हो, ट्रेनिंग करते हो, वर्कआउट करते हो, तो ये जो शॉर्टनिंग हो रही है आपके टेलोमेरस की वो धीरे धीरे होती है, बहुत कम होती है। मतलब कि अगर आप ट्रेनिंग नहीं करोगे तो फास्ट उनकी शॉर्टनिंग होगी, लेकिन ट्रेनिंग करने की वजह से वो धीरे धीरे छोटे होते हैं और लेंथ उनकी बरकरार रहती है, जिसकी वजह से आप अपने यूथ को खींच सकते हो, लॉन्जिविटी बढ़ा सकते हो अपनी, मतलब आप ज्यादा यंग दिख सकते हो। तो ये ट्रेनिंग का एक बहुत बड़ा इंपैक्ट है। 50 साल की उम्र में, 60 साल की उम्र में, या फिर सक्सेना जी जैसे 71 इयर्स ओल्ड इस उम्र में भी यंग दिख रहे हैं। मतलब मैं अगर सच देखूं तो उनको वो 71 नहीं लगते, He looks like 45 या, uh, you know maximum 50 के एज के लगते हैं। सो ये एक बहुत बड़ी बात है और इसका फैक्ट ये है। अब एक और चीज होती है वेट ट्रेनिंग की वजह से, वो है आपकी स्किन की हेल्थ इंप्रूव होना। कैसे? जब आप ट्रेनिंग करते हो, वर्कआउट करते हो, तो आपके मसल्स जो है काम कर रहे हैं रेगुलर बेसिस में, और मसल जब काम करते हैं तो आपकी स्किन भी जो है वो भी आपकी स्ट्रेच और रिलैक्स होती है, जिसकी वजह से उसमें ब्लड सर्कुलेशन ज्यादा होता है, और ब्लड सर्कुलेशन ज्यादा होता है तो ऑक्सीजन की सप्लाई, न्यूट्रिएंट की सप्लाई रेगुलर बेसिस में होती है। इसीलिए आपकी स्किन भी ग्लो करती है, हेल्दी रहती है, सॉफ्ट रहती है और रिंकल फ्री रहती है। तो आप ज्यादा टाइम तक अपनी स्किन को हेल्दी रख पाएंगे, एज आपकी कम दिखेगी जितने आप होगे। सो ये वेट ट्रेनिंग का बहुत ही बड़ा फायदा है। इसके साथ साथ बोन हेल्थ की बात करते हैं, कैसे वेट ट्रेनिंग बोन्स को हेल्दी रखता है। जितने भी लोग देखते हो ना आपकी यार उम्र बढ़ती है, ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम, कमजोर हड्डियां, जोड़ों में दर्द हो रहा है, क्यों होता है? क्योंकि उनकी हड्डियां, उनकी जो बोन्स है वो काम नहीं करते रेगुलरली। जब आप वेट ट्रेनिंग करते हो, एक्सरसाइज करते हो ना, तो आपका बॉडी का हर जॉइंट काम कर रहा होता है। स्क्वाट लगा रहे हो, नी काम कर रहे हैं, लोअर बैक काम कर रही है, हिप्स काम कर रहे हैं, हिप जॉइंट काम कर रहा है, बेंच प्रेस लगा रहे हो, एल्बो काम कर रहा है, शोल्डर जॉइंट, ये रिस्ट जॉइंट सब काम कर रहा होता है। अब जब आपके जॉइंट्स लगातार काम करते हैं ना तो उनकी मोबिलिटी बनी रहती है, फ्लेक्सिबिलिटी बनी रहती है, फ्रिक्शन कम होता है उसमें, हेल्थ स्ट्रांग बने रहते हैं, मिनरलाइजेशन प्रॉपर होता है। मिनरलाइजेशन मतलब फॉस्फोरस और जो आपका कैल्शियम है उसकी एब्जॉर्प्शन प्रॉपर होती है रेगुलर बेसिस में, क्योंकि आप डाइट भी ले रहे हो, ठीक है, तो वो रिक्वायरमेंट बनी रहती है एक लंबे टाइम तक। इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा बेनिफिट आता है जो आपकी एजिंग का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो है आपका स्ट्रेस। अगर आपकी लाइफ में स्ट्रेस है, परेशानी है, तो आप बूढ़े दिखाई देते हैं, आप कमजोर दिखाई देते हैं, आप वीक दिखाई देते हैं। और एक्सरसाइजिंग, ट्रेनिंग, सही तरीके की ट्रेनिंग आपके जो स्ट्रेस है उसको कम करती है, एंजाइटी जो है ना उसको रिड्यूस करती है। कैसे? आपकी बॉडी में आपके एंडोर्फिन्स, डोपामिन जैसी चीजें आपके रिलीज होती हैं ब्रेन में, जो आपके ब्रेन को रिलैक्स करती हैं। आपको एक you know happy lively mood आपका रहता है, जिसकी वजह से आप ज्यादा यंग नजर आते हो, ज्यादा हैप्पी नजर आते हो। इसी के साथ साथ एक बहुत बड़ा पॉइंट आता है, वो है आपकी हार्ट की एफिशिएंसी। हमारा जो हार्ट और लंग्स जो है ना, आपका बेसिकली कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, ये आपका हेल्दी तब रहता है जब ये अपनी कैपेसिटी को पुश करते रहे, यानी कि अपने लिमिट्स को पुश करे। वो आप जब वेट ट्रेनिंग करते हो, एक्सरसाइज करते हो, तो आपकी ये लिमिट पुश होती है, आपकी जो ये कैपेसिटी है हार्ट और लंग्स की वो इंप्रूव होती है काम करने की, ब्लड सर्कुलेशन आपका अच्छा होता है, ब्लड फ्लो अच्छा होता है, न्यूट्रिएंट की सप्लाई सही होती है और आपका जो हार्ट हेल्थ है वो इंप्रूव होता है। किसी भी तरह की क्रॉनिक डिजीजेस से आप दूर रहते हो, कोलेस्ट्रॉल की problem, heart related artery disease आपकी, you know बहुत सारी जो मेजर प्रॉब्लम्स हैं वो आपकी नहीं होती क्योंकि आपका हार्ट हेल्दी है। अब बात करते हैं sharat saxena जी के INSTAGRAM की। तो जब मैंने उनका INSTAGRAM देखा तो मुझे बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें नजर आई। एक पिक्चर थी, उन्होंने लिखा हुआ था कि नो स्टेरॉइड्स ओनली दाल रोटी। अब पिक्चर था जबरदस्त, बिल्कुल मस्कुलर पोस्ट। तो दाल रोटी से तो खैर मैं सिंप्लीफाई कर देता हूँ। दाल रोटी का मतलब है कि भाई you know normal घर का खाना खाना, you know उसमें दूध, दही, paneer, eggs, you know chicken अगर खा रहे हो तो ये सारी चीजें भी होल फूड्स बेसिकली। तो होल फूड्स खाते हुए उन्होंने वो बॉडी जो है अपनी तैयार की है और साथ ही साथ स्टेरॉइड से उन्होंने अपनी जिंदगी भर दूर रहे। अब स्टेरॉइड से दूर रहना ना कोई आम बात नहीं है। जब आप एक फिल्म इंडस्ट्री में होते हो, एक ऐसी जगह होते हो जहां पे यार आपकी बॉडी अगर अच्छी है ना, खासकर आज की एज में, तो आप बहुत अच्छे अच्छे रोल्स, बहुत अच्छी अच्छी चीजें आपको मिल सकती हैं। लेकिन उन्होंने फिर भी उस चीज को अपनी बॉडी से दूर रखा क्योंकि वो उसमें लॉन्जिविटी नहीं है। ये एक तरीके का शॉर्ट टर्म प्लान होता है लोगों का कि भाई थोड़ा सा स्टीरॉइड ले लिया, बॉडी बना ली अच्छी खासी और उसके बाद फिर डाउन हो गए छह महीने बाद, आठ महीने बाद, तो वो उसमें एक कंसिस्टेंसी नहीं है और प्रॉब्लम्स बहुत सारे हैं, साइड इफेक्ट्स बहुत सारे हैं जो आपकी बॉडी, आपके you know चेहरे पे नजर आता है। आप कम यंग दिखते हो, आप हो सकता है कि आपको बहुत सारे हार्ट डिजीज हो जाए, आपके हार्मोनल इंबैलेंस हो जाए। तो इन चीजों से जब sharat saxena जी ने दूर वो रहे तो उन्होंने अपनी बॉडी को लंबे वक्त तक वो एक हेल्दी स्टेट में रख पाए और अपने आप को फिट रख पाए। तो ये चीज हमें उनसे सीखनी चाहिए कि always stay away from steroids and drugs And always focus on your nutrition and diet and whole foods, right? इसके साथ साथ मैंने उनके कुछ कमेंट्स ये भी पढ़े कि भाई he doesn't take any supplements. अब देखिए इसमें कोई गलत बात नहीं है सप्लीमेंट लेना या नहीं लेना, इट्स पर्सनल प्रेफरेंस। सप्लीमेंट भी फूड ही होता है, ये ड्रग्स या स्टेरॉइड्स की कैटेगरी में नहीं आता। And of course you know वो एक old school you know method की तरह ट्रेनिंग करते हैं, it's good, it's working for him, तो परफेक्टली फाइन। लेकिन मेन मुद्दा ये है कि भाई खाने पे ध्यान दो, ट्रेनिंग पे ध्यान दो, ना कि स्टेरॉइड्स और ड्रग्स में। Alright, so guys thank you very much and sharat saxena ji को बहुत बहुत बधाई, उनकी नई जो एक शेरनी करके जो उनकी मूवी आई थी, अब यू नो बहुत ही अच्छा रोल था उनका, एक हंटर का, I loved it. And thank you very much guys everyone, and make sure you hit the thumbs up button and take care guys. Please comment if you have any, and take care, bye bye.